यही इनकी हकीकत है। साथियों, विकास के लिए यह जरूरी होता है कि सरकार ईमानदार भी हो और सरकार स्थिर भी हो। आज दुनिया में हिंदुस्तान का सम्मान बढ़ा है क्योंकि देश में आज एक स्थिर सरकार है। आपने स्थिर सरकार बना करके मुझे काम करने का मौका दिया है। जिन जिन प्रदेशों ने लगातार स्थिर सरकारों को चुना है, डबल इंजन सरकारों को चुना है, वहां प्रदेश भी तेजी से विकास कर रहे हैं। लेकिन rajasthan में जब से Congress सरकार आई है, इन्होंने क्या किया? चार साल से पूरी Congress पार्टी और सरकार बस आपस में लड़ रही है। हर कोई एक दूसरे की टांग खींच रहा है। अपने अपने गुट को मजबूत बनाने के लिए खुलेआम सौदेबाजी हो रही है। एक खेमे के विधायकों को ट्रांसफर, पोस्टिंग और लूट की खुली छूट मिली हुई है ताकि वो दूसरे गुट में भाग न जाएं। ये लड़ाई केवल खेमों तक ही नहीं है, सारे मंत्री भी आपस में लड़ रहे हैं कि इस विभाग में लूट का काम मुझे मिले, वो मुझे लूटने दिया जाए, इस विभाग का काम उस विभाग को क्यों दिया गया, इस मंत्री कमीशन उस मंत्री के पास कैसे चला गया। पूरी rajasthan सरकार इसी खींचतान में लगी पड़ी है और इस पर पूरी खींचतान के बीच rajasthan के मुख्यमंत्री अपने बेटे का भविष्य बचाने में जुटे हुए हैं। उन्हें rajasthan के बेटे बेटियों की कोई चिंता नहीं है। इस वजह से भी कई मंत्री विधायक उनसे खार खाए हुए हैं। आप मुझे बताइए साथियों, क्या ऐसे लोग rajasthan का भला कर सकते हैं?
Rajasthan के युवकों का भला कर सकते हैं? Rajasthan के गांवों का भला कर सकते हैं? Rajasthan के किसानों का भला कर सकते हैं? इन लोगों से rajasthan के विकास की कोई उम्मीद नहीं की जा सकती है। भाइयों, इन लोगों को मैं आज दो टूक कह देना चाहता हूं। अब ये भ्रष्टाचार की नुरा कुश्ती बहुत हुई, अब लोकतंत्र के अखाड़े में जनता जनार्दन फैसला करेगी। अब rajasthan को स्थिर सरकार चाहिए, अब rajasthan को डबल इंजन की सरकार चाहिए, अब rajasthan को परिवारवाद नहीं, अब rajasthan को विकासवाद चाहिए। साथियों, rajasthan में जब से Congress आई है, इसने एक और पहचान बनाई है, भ्रष्टाचार, अपराध और तुष्टिकरण। हालत यह है कि जब भ्रष्टाचार की रैंकिंग होती है तो rajasthan उसमें नंबर वन आता है, नंबर एक आता है। जो rajasthan अपनी शांति और सौहार्द के लिए जाना जाता था, वहां आज आए दिन सांप्रदायिक तनाव की घटनाएं हो रही हैं। पूरी Congress सरकार तुष्टिकरण में लगी हुई है। यहां सिस्टम इतना बेखौफ हो गया है कि पेपर लीक की एक अलग इंडस्ट्री खुल गई है। अब तक सत्रह बड़ी परीक्षाओं के पेपर लीक हो चुके हैं। यानी यहां युवाओं के भविष्य से खुलेआम खिलवाड़ हो रहा है। साथियों, हर जगह स्कूल कॉलेजों को राजनीति से बाहर रखा जाता है ताकि बच्चों का भविष्य खराब न हो।